Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 21 नवंबर 2024 और 21 नवंबर 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी। तो आज की पूरी क्लास आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले एग्जाम में आप लोग करंट अफेयर्स से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, ग्लासगो में वैश्विक पुलिस संगठन की बानवीं आम सभा में वाल्डेसी उर्कीजा को इंटरपोल का नया महासचिव चुना गया है, वह किस देश से हैं? Waldeci Urquiza has been elected as the new secretary general of Interpol at the global police organisation ninety second general assembly in Glasgow. He is from which country? First option है ब्राजील, सेकेंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है साउथ अफ्रीका, फोर्थ ऑप्शन है जापान। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए ब्राजील। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ब्राजील के संघीय पुलिस आयुक्त वाल्डेसी उर्कीजा को ग्लासगो में वैश्विक पुलिस संगठन की 92वीं आम सभा में इंटरपोल का नया महासचिव चुना गया है। जनरल असेंबली के समाप्त होने पर उर्कीजा वर्तमान अध्यक्ष जुर्गेन स्टॉक की जगह लेंगे। स्टॉक पिछले 10 वर्षों से दुनिया के सबसे बड़े पुलिस संगठन के शीर्ष पर हैं। भारत की ओर से इस वार्षिक कार्यक्रम में केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के निदेशक प्रवीण सूद और संघीय भ्रष्टाचार निरोधक एजेंसी के संयुक्त निदेशक विजयेंद्र बिदारी ने भाग लिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, विक्टोरिया केजर थेलविक को 2024 के लिए मिस यूनिवर्स का ताज पहनाया गया है, जो अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता में उनके देश की पहली जीत है। वह किस देश से हैं? Victoria Kjær Theilvig has been crowned Miss Universe for 2024, marking her country's first win at the international beauty pageant. She is from which country? First option है स्पेन, सेकेंड ऑप्शन है नॉर्वे, थर्ड ऑप्शन है साउथ कोरिया, फोर्थ ऑप्शन है डेनमार्क।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी डेनमार्क। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। डेनमार्क की विक्टोरिया कैयर थेलविक को 2024 के लिए मिस यूनिवर्स का ताज पहनाया गया है, जो अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता में उनके देश की पहली जीत है। इस सौंदर्य प्रतियोगिता का तिहत्तरवां संस्करण मैक्सिको सिटी एरिना में आयोजित किया गया, जिसमें 120 से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया है। मिस नाइजीरिया चिडिम्मा एडेसिना दूसरे स्थान पर रहीं, जबकि मिस मैक्सिको मारिया फर्नांडा बेल्ट्राना तीसरे स्थान पर रहीं। हीरा बेचने के व्यवसाय में काम करने वाली पशु संरक्षण अधिवक्ता थीलविक को निकारागुआ की मिस यूनिवर्स 2023 सीनेस पलासियोस ने ताज पहनाया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, नाइजीरिया ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना दूसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार Grand Commander of the Order of the Niger प्रदान किया है, जिससे वह यह सम्मान प्राप्त करने वाले कितने विदेशी गणमान्य बन गए हैं। Nigeria has conferred its second highest national award the Grand Commander of the Order of the Niger on Prime Minister Narendra Modi, making him the foreign dignitary to receive the destination. First option है फर्स्ट, सेकेंड ऑप्शन है सेकेंड, थर्ड ऑप्शन है थर्ड, फोर्थ ऑप्शन है फोर्थ। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, नाइजीरिया ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना दूसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार Grand Commander of the Order of the Niger प्रदान किया है, जिससे वह यह सम्मान प्राप्त करने वाले कौन से नंबर के विदेशी गणमान्य बन गए हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी सेकेंड। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। नाइजीरिया ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना दूसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार Grand Commander of the Order of the Niger प्रदान किया है, जिससे वह यह सम्मान पाने वाले दूसरे विदेशी गणमान्य बन गए हैं। यह किसी देश द्वारा प्रधानमंत्री मोदी को दिया गया सत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार था। महारानी एलिजाबेथ एकमात्र विदेशी गणमान्य हैं जिन्हें उन्नीस में जी सी ओ एन से सम्मानित किया गया था। प्रधानमंत्री मोदी नाइजीरिया के राष्ट्रपति बोला अहमद टिनुबू के नियंत्रण पर अपने तीन देशों की यात्रा के पहले चरण में नाइजीरिया में हैं। यह सत्रह वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की नाइजीरिया की पहली यात्रा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने वैश्विक मीडिया हाउस वॉल्ट डिज्नी के भारतीय कारोबार के साथ अपनी मीडिया परिसंपत्तियों का विलय पूरा कर लिया है, जिससे कितने रुपए का नया संयुक्त उद्यम बनाया गया है। Reliance Industries has completed the merger of its media assets with the India business of global media house Walt Disney to form a new joint venture worth rate. First option है सत्तर हजार तीन सौ बावन करोड़, सेकंड ऑप्शन है साठ हजार तीन सौ बावन करोड़, थर्ड ऑप्शन है अस्सी हजार तीन सौ बावन करोड़ या फोर्थ ऑप्शन है सत्तर हजार एक सौ बावन करोड़। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए सत्तर हजार तीन सौ बावन करोड़। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने वैश्विक मीडिया हाउस वॉल्ट डिज्नी के भारत कारोबार के साथ अपनी मीडिया परिसंपत्तियों का विलय पूरा कर लिया है, जिससे सत्तर हजार तीन सौ बावन करोड़ रुपए का नया संयुक्त उद्यम बनेगा। इस संयुक्त उद्यम में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने विकास के लिए ग्यारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए एक दशमलव चार बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया है, जिसकी अध्यक्ष नीता अंबानी होंगी। संयुक्त उद्यम में रिलायंस इंडस्ट्रीज की हिस्सेदारी सोलह दशमलव तीन चार प्रतिशत है, जबकि इसकी सहायक इकाई वायाकॉम 18 की हिस्सेदारी छियालीस दशमलव आठ दो प्रतिशत तथा डिज्नी की हिस्सेदारी शेष छत्तीस दशमलव आठ चार प्रतिशत है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, नवंबर 2024 में सऊदी एयरपोर्ट प्रदर्शनी 2024 में एयरपोर्ट एक्सीलेंस अवार्ड के दौरान अपने अभूतपूर्व डिजिटल नवाचारों के लिए किस भारतीय हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली, जिसने इनोवेशन और टेक्नोलॉजी तथा सुविधा प्रबंधन श्रेणियों में डिजिटल ट्विन जैसी प्रगति के लिए प्रशंसा प्राप्त की है।
In November 2024, which Indian airport was internationally recognized for its groundbreaking digital innovations at the Saudi Airport Exhibition 2024 during the Airport Excellence Award, winning accolades for advancement like the digital twin in the innovation and technology and facility management categories? First option है Indira Gandhi International Airport Delhi, second option है Kempegowda International Airport Bengaluru, third option है Cochin International Airport Kochi, fourth option है GMR Hyderabad International Airport. जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, GMR Hyderabad International Airport. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। GMR Hyderabad International Airport Limited को डिजिटल नवाचार में अपनी प्रगति के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसा मिली है और सऊदी एयरपोर्ट प्रदर्शनी 2024 के दौरान आयोजित एयरपोर्ट एक्सीलेंस अवार्ड में प्रशंसा प्राप्त हुई है। पुरस्कार समारोह बारह नवंबर को रियाद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन एवं प्रदर्शनी केंद्र में आयोजित किया गया, जिसमें विमानन उद्योग में अग्रणी वैश्विक नवाचारों का जश्न मनाया गया। GHIL के डिजिटल ट्विन को इनोवेशन और टेक्नोलॉजी तथा सुविधा प्रबंधन श्रेणियों में पुरस्कार मिला। GHIAL के अन्य नवाचारों में से एक स्मार्ट शॉपिंग ट्रॉली को एयरपोर्ट रेवेन्यू मैनेजमेंट श्रेणी में उपविजेता के रूप में मान्यता दी गई। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? International Day for Tolerance is observed every year on which day? First option है 15 नवंबर को, सेकेंड ऑप्शन है 16 नवंबर को, थर्ड ऑप्शन है 17 नवंबर को, फोर्थ ऑप्शन है 18 नवंबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 16 नवंबर को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस हर वर्ष 16 नवंबर को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य विभिन्न संस्कृतियों के बीच अपनी समझ को बढ़ावा देना और व्यक्तियों के बीच सहिष्णुता बढ़ाना है। इस साल की थीम है फ्रेंड्स, दुनिया भर में सम्मान और समझ को बढ़ावा देना। असहिष्णुता, भेदभाव और हिंसा का मुकाबला करने के लिए वैश्विक संवाद और सहयोग को प्रोत्साहित करने के लिए 1900 में इस दिन की घोषणा की गई थी। इस घोषणा में इस बात पर जोर दिया गया था कि सहिष्णुता केवल नैतिक कर्तव्य नहीं है, बल्कि शांति और सामाजिक सद्भाव के लिए एक कानूनी और राजनीतिक आवश्यकता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस कंपनी के साथ साझेदारी करके एक आसान से पहुंच और उपयोगकर्ता के अनुकूल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट विकसित किया है, जो लोगों को पृथ्वी के बारे में वैज्ञानिक डेटा को रिकॉर्ड करने में मदद कर सकता है? US space agency NASA has partnered with which company to develop an easier to access and user friendly artificial intelligence based chatbot that can help people decode scientific data about Earth? First option है माइक्रोसॉफ्ट, सेकंड ऑप्शन है गूगल, थर्ड ऑप्शन है आईबीएम या फोर्थ ऑप्शन है इन्फोसिस। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस कंपनी के साथ साझेदारी करके एक आसान से पहुंच और उपयोगकर्ता के अनुकूल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट विकसित किया है, जो लोगों को पृथ्वी के बारे में वैज्ञानिक डेटा को डिकोड करने में मदद कर सकता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए माइक्रोसॉफ्ट। चलिए इससे कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी करके एक आसान पहुंच वाला और उपयोगकर्ता के अनुकूल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट विकसित किया है, जो लोगों को पृथ्वी के बारे में वैज्ञानिक डेटा को समझने में मदद कर सकता है। नया अर्थ कोपायलट लोगों को सरल भाषा में प्रश्नों का उत्तर दे सकता है, जिसमें जंगल में लगी आग की निगरानी से लेकर जलवायु परिवर्तन पर नजर रखना शामिल है, जिससे लोगों के पृथ्वी के डेटा के साथ बातचीत करने के तरीके में बदलाव आएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को दुबई स्पोर्ट्स काउंसिल का खेल राजदूत नियुक्त किया गया है? Which former Indian sports person has been appointed as the sports ambassador of the Dubai Sports Council? First option है Harbhajan Singh and Sania Mirza, second option है Mithali Raj and Sania Mirza, third option है Harleen Deol and Sania Mirza, fourth option है महेंद्र सिंह धोनी एंड सानिया मिर्जा।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को दुबई स्पोर्ट्स काउंसिल का खेल राजदूत नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Harbhajan Singh and Sania Mirza को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। दुबई स्पोर्ट्स काउंसिल ने पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी हरभजन सिंह और महिला टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा को खेल राजदूत नियुक्त किया है। वे दुबई स्पोर्ट्स काउंसिल द्वारा नियुक्त चार खेल आइकन में रूसी खबीब नूरमगोमेदोव और फ्रांसीसी फुटबॉल खिलाड़ी पैट्रिस एवरा के साथ शामिल हो गई हैं। खेल राजदूत के रूप में ये चार पूर्व खिलाड़ी दुबई को एक प्रमुख वैश्विक खेल गंतव्य के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। वे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों को आकर्षित करके, स्थानीय प्रतिभाओं को बढ़ावा देकर और खेल पर्यटन को बढ़ावा देकर दुबई के खेल पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करने में मदद करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, प्रजनेश गुणेश्वरन जिन्होंने हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की, किस खेल से संबंधित हैं? Prajnesh Gunneswaran who recently announced his retirement is related to which sport? First option है टेनिस, सेकंड ऑप्शन है बैडमिंटन, थर्ड ऑप्शन है स्क्वैश, फोर्थ ऑप्शन है हॉकी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, प्रजनेश गुणेश्वरन जिन्होंने हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, किस खेल से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, टेनिस खेल से। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। एशियाई खेलों के कांस्य पदक विजेता प्रजनेश गुणेश्वरन ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की। 35 वर्षीय भारतीय ने 2018 जकार्ता एशियाई खेलों में एकल कांस्य पदक जीता था। उनकी सर्वोच्च युगल रैंकिंग 248 थी, जो उन्होंने 2018 में हासिल की थी। गुणेश्वरन ने सभी चार ग्रैंड स्लैम में भाग लिया तथा सभी बार वे पहले दौरे में ही बाहर हो गए। ऑस्ट्रेलियन ओपन एकमात्र स्लैम था जिसमें उन्होंने कई मौकों पर प्रतिस्पर्धा की। 2019 और 2020 में उन्होंने युगल में केवल एक खिताब जीता, मिस्र एफ ट्वेंटी फाइव। शर्म अल शेख 2018 में अपने मिस्र के साथी इस्माम हैतक ताविल के साथ। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 2024 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए अंतर्राष्ट्रीय जूरी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the chairperson of the international jury for the 2024 International Film Festival of India? First option है पारुल त्यागी, सेकेंड ऑप्शन है अविनाश गोवारिकर, थर्ड ऑप्शन है गायत्री जोशी, फोर्थ ऑप्शन है आशुतोष गोवारिकर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, 2024 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए अंतर्राष्ट्रीय जूरी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, Ashutosh Gowariker को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। फिल्म निर्माता आशुतोष गोवारिकर को 2024 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए अंतर्राष्ट्रीय जूरी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। जोधा अकबर, लगान और स्वदेश जैसी फिल्मों के लिए मशहूर गोवारिकर ने कहा कि वह इस प्रतिष्ठित फिल्म महोत्सव से जुड़कर सम्मानित महसूस कर रहे हैं, जो 20 से 28 नवंबर तक गोवा में आयोजित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नजरिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में करना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों।